Good morning everyone, आज का वीडियो बनाने वारे हैं देखो हम Animals and their feeding habitats ठीके, तो ये वाले chapter में, we will learn in this chapter about food animals eat, how animals eat and their food chain ठीके, क्या animals कौन कौन सा खाना खाते हैं और किस तरीके से वो उनका खाना खाते हैं और उनका फूर्चेंग वह देखेंगे आज हम तो स्टार्ट करते हैं ठीक है रेडियो सब लोग ओके आल एनिमल्स नीड फूर्ट तो लिव इट हेल्प देम तो ग्रोव गेट एनरजी तू दू वर्क एंड स्टेय एंड स्ट्रॉंग आप सबको पता है एनिमल्स को क्या च जरूरत है ठीक है सबको है हमें भी लिविंग तिंग्स है लिविंग तिंग्स को उनका लाइफ लिव करने के लिए किसके जरूरत होती है फूड की तो फूड उनको क्या करता है फिर इट हैस देम तो ग्रोव गेट एनरजी तू वर्क एंड स्टेय हेल्डी आंड वो कैसे रहते है फूड खाने के वज़े से अच्छे हेल्दी आंड स्ट्रॉंग रहते है ठीक है तो अब देखेंगे देखो आनिमल्स आर क्लासिफाइड इंटू थ्री ग्रूप्स अकॉर्दिंग तू देर फूड दे इट वो उनके फूड के हिसाब से आनिमल्स का थ्र हर्बी ओरस फर्स्ट क्या है देखो हर्बी ओरस ऍसेकेंड है कार्णी ओरस देखो ओमनी ओरस तो यह major टाइप स् formerly बञाएं यह स्थे एक ही प्योंण से प्लांच से उनको खाते लिए उनको स् That speak Kick〉 से चाइनिमल्स कैसे होते हैं प्लांक से बने हुए जो भी प्रोधक्से उनको खाते फीके, जैसे देखो animals like कौन-कौन से होते हैं parrot, grasshopper cow, goat deer, zebra, horses these are examples of harbrioras plants, यह सब किसके examples से? harbrioras plants के example से तो यह सब लोग क्या क्या खाते Shepherd, plants को खाते या फिर इक्या हो प्लांस से बने ये इसके totally क्या होगा, opposite होगा, जैसे कि carnivorous means ऐसे वाले animals, जो क्या खाते, only meat खाते, flesh खाते, जैसे कि देखो, some animals eat only flesh of other animals, जो क्या खाते, दूसरे animals को ही खाते, उनका flesh खाते, मांस खाते, मांस अहरी प्रानी बोलते, देखो, these animals are called carnivorous, ऐसे animals को क्या बोला जाता है, carnivorous, example में देखा जाए, तो कौन-कौन से है, जो कार्णी बताओ चलो, कौन-कौन से animals है, जो छोटे-छोटे animals को खाते है, yes, ये तो सबको पता है, lion and tiger, ये जो दोनों होते है, ये क्या करते है, सब बाकि जो छोटे-छोटे animals है, उनका शिकार करके क्या करते है, उनको खा जाते है, जैसे example, इनको बहुत सरे दिये, देखो, lion, tiger, snake, shark, wolf and cheetah, ये सब क्या है, क्योंसे animals है, ये कार्नियोरस animals है, क्योंकि ये प्लांट खाते हैं क्या, नहीं, ये प्लांट को हाथ भी नहीं लगाते, ये प्लांट नहीं खाते, ना प्लांट से बनी कोई चीज़े खाते, ये क्या खाते है, ये दूसरे animals को ही खाते ठीक है जैसे कि छोटे छोटे animals deer ऐसे वाले animals को खाते हैं थर्द वाला पार्ट देखेंगे देखो Omniaurus थर्द वाला पार्ट में क्या होगा बी आप ही सोचिए इसके दोनों को छोड़के दूसरा क्या खाना होता है एक तो plants होते हैं प्लांस से बनी चीज़े होती हैं, नहीं तो दूसरे अनिमल्स होते हैं, उनसे बना और क्या खाते होंगे दूसरे प्रानिमल्स, दूसरा कुछ नहीं खाते हैं, ओम्नियोरस में क्या होता है देखो, ओम्नियोरस यानि ऐसे ऐनिमल्स जो दोनों को ही खाते, दोनों को खाते हैं मीन्स क्या, जो प्लांस भी खाते हैं, यानि कि जो प्लांस के प्रोड़क्त भी खाते हैं, और साथ में मास, फ्लेंश, मीट ये सब भी खाते, ऐसे वाले जो ज अनिमल से उनको बोल जाता है देखो ओम्नी ओरस ठीक है जैसे ओम्नी ओरस में रेखोंगे क्या है some animals eat both plants and flesh of other animals जो क्या खाते बोट खाते हैं दोनों भी plants भी खाते है and animals को भी खाते है these are called ओम्नी ओरस अभी ओम्नी ओरस में देखा जाए तो example में क्या खाया देखो beer है crow है baboon है and humans है humans हैने को ओन yes हम लोग तो हम लोग भी किस में include हो रहे हैं ये ओम्नी ओरस में क्योंकि हम इसे कुछ लोग क्या खाते only plants, vegetables plants से बनी होई दूसरी चीजे, products और कुछ लोग क्या खाते फ्लेश, meat ये खाते हैं इसलिए हमारा जो division हुआ है वो किस में हुआ है ओम्नी ओरस में हुआ है तो ये थ्री types of क्या है animals है जो किस के नुसर हुए उनके food type के नुसर हुए ठीके उनके three groups बने है food के नुसर तो ये हो गया आज का point हम यहाँ पे stop करेंगे यह होगे हमारे types of animals ठीके यहाँ तक हम देखेंगे जो हमारा इसका next portion है ये chapter का हम हमारे next वीडियो में देखेंगे तो चलो bye all of you, have a nice day अच्छे से देखो वीडियो और अच्छे से learn करो ठीके, bye